बारिश के बाद एक वर फिर कुंदा नदी का सफाई अभ्यान प्रशासन और नगरपालिका ने जो शो से शुरू किया है पिछले कुछ सालों से निरंतर कुंदा सौंदर करण को लेके अभ्यान चलाया जा रहा है लेकिन कुछ ही समय बाद यह कूडे करकर जलकुंबी से कुंदा की तस्वीय सपाई अभ्यान की तस्वीर बयान करने लगी हाला की रविवास से शुरू है अभ्यान को अच्छा प्रतिसाद मिला है और जनांदौलन के रूप में तबदिल होता नजर भी आ रहा है सुबह सी अफसर कुंदा टट पे पहुचे हैं और रहवासियों ने भी उस साह से भाग लिया सांसद का जिंदर पटेल कलेक्टर कुमार पुशुत्तम नगरपाली का अधिक से तहित अन्नी जन प्रतिनी दिया सवाल नगरपाली का अमल आजी हातों में तगारी पाबड़ा लेके नदी में उत्रे हैं श्रमदान किया है कुंदा नदी में बड़ी मात्रा में बेतर तीब जमा हुई जलकुम्भी की सपाई की गई कलेक्टिस आंसद ने बढ़ाया कि अभ्यान तीन माहा तक चलेगा जिसमें जेसी भी मशीनों की मदस्ते गाद, कच्रा, आदी, रेत, पत्थन निकालकर गहरी करण किया जाएगा यहां से निकले वाले खनी जुरायटी के साड़ बेज जुशाएंगे, मटी के सानों और इट निर्माट के लिए निश्युलक दी जाएगी वो काभी पीचे हो गए हैं परिशयत के एक टीम भी बन रही हैं, जिसमें चाया दीदी ने बताया के एक नगर परिशयत के टीम बने की सवच्छता को लेकर भी और कुढंडा नदी को लेकर भी तो जिस कार ड़से में पीछे रहे हैं उसमें सब का स engvivalmet है, समाज का. समाज का environment हो हम खरगुन शहर स्वच्छर है सब की इच्छा है और इसलिए सभी पार्षाद और जनता का अन्वालमेंट होगा तो मुझे तक खरगुन शहर वापस अपनी जो इस्तिती थी उससे अच्छी बेहतर इस्तिती में बनेगा अभी तक खरगुन वासियों को नहीं मिल पाएं निश्यत्वर पर कहिन कई दो ढ़ाई साल कोरोना के रहें कोरोना कालकान सभी शाष्की प्रशाष्टी के काम रुके थे काम श्लो हो गया था तुरिंद गती से बढ़ा है उसकी समीक्षा भी आधरनी मुख्यमद्री जी ने करी है उन्होंने काया कि जन्वारी फरवरी तक कहीं भी वोकारपन इस जितनी परविजना चल दे जिसके कान से खेतों में और लोगों को मिलने आला पानि मिले मुझे लगता है कि निश्यत दर पर उसमें सुधार हो रहा अभी हमारे जिलाद्यी जी को भी जल्दी जल्दी पानी पहुंचे उसकी समिक्षा की गई मुझे लगता है कि आने अले दो तिन मैने में काम गती से बढ़ेगा भी पानी लोग मिलेगा